हमारा जो वीडियो रहेगा यह 1 दिसंबर 2022 से लेकर 7 जनवरी 2023 तक के करंट अफेयर को कवर करेगा, जिसके अंदर हम इन पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं: international current affair, national current affair, sports current affair, awards, global indexes, space related जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो, appointments, books and author, days and theme, जितनी भी योजना है, फेमस पर्सनैलिटी जो भी पूरे मंथ में रही हैं, science and technology and app and portal जितने भी नए लॉन्च किए गए हैं उन सबको इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे जब भी हमारा अगला वीडियो अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। क्वेश्चन का आंसर आप साथ साथ में गैस करते चल सकते हैं, आपको 10 से 20 सेकंड का टाइम मिलेगा अपना आंसर गैस करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। हाल ही में पहला लोकायुक्त विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य भारत का कौन सा बना है? लोकायुक्त बिल पास करने वाला पहला राज्य, आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पे सी, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र विधानसभा ने 28 दिसंबर 2022 को लोकायुक्त विधेयक पारित किया है, जो मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद को भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल के दायरे में लाता है। ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ कौन बने हैं? रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ कौन बने हैं? आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर बी, अनिल कुमार लाहोटी बने हैं रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ। स्क्रीन पर देख सकते हैं फोटो इनका आप। अनिल कुमार लाहोटी को रेलवे बोर्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी और अध्यक्ष उनको नियुक्त किया गया है। उन्होंने विनय कुमार त्रिपाठी से यह स्थान लिया है। 1 जनवरी 2023 से अनिल कुमार लाहोटी बन गए हैं रेलवे बोर्ड के कार्यकारी अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 23 के अंदर फीफा के द्वारा जारी रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन सा देश है? फीफा की जो रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन सा देश है? ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ब्राजील। फीफा ने आधिकारिक तौर पर 2022 के लिए विश्व रैंकिंग की जारी की है हाल ही में, जिसके अंदर ब्राजील अपने एक नंबर पर बना हुआ है, जबकि 2022 के फीफा वर्ल्ड कप जो चैंपियन है अर्जेंटीना, वो दूसरे स्थान पर ही बना हुआ है। जबकि भारत के स्थान की बात करें तो भारत का स्थान फीफा वर्ल्ड कप की रैंकिंग में, फुटबॉल रैंकिंग में 106 स्थान पर है भारत। अगला क्वेश्चन है, वीवो प्रो कबड्डी लीग 2022 का विजेता कौन बना है? वीवो प्रो कबड्डी लीग का विजेता कौन बना है? आंसर राइट है यहाँ पर जयपुर पिंक पैंथर्स बना है वीवो प्रो कबड्डी लीग 2022 का विजेता। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, जयपुर पिंक पैंथर्स ने प्रो कबड्डी लीग 2022 के फाइनल मुकाबले में पुनेरी पलटन को हराकर दूसरी बार खिताब अपने नाम किया है। जयपुर पिंक पैंथर्स ने पुनेरी पलटन को 33-29 के अंतर से फाइनल में हराया था। अगला क्वेश्चन, हाल ही में केंद्र सरकार की स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत किसको सूचीबद्ध किया है, कौन से स्थान को लिस्टेड किया गया है स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के अंतर्गत? तो आंसर इस पर राइट हो जाएगा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, जिसके अंदर मैसूर और हम्पी दोनों ही स्थानों को यहाँ पर स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत सूचीबद्ध किया गया है। मैसूर, हम्पी दोनों ही कर्नाटक के लोकप्रिय गंतव्य हैं, जिनको कि द स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के भाग के रूप में इनको शामिल किया गया है, जिसके द्वारा इन गंतव्यों को, को अब बढ़ावा दिया जाएगा और उनको पुनर्जीवित करने के लिए मैसूर और हम्पी को शामिल किया गया है। अब ये दोनों स्थल कुल 19 स्थानों में शामिल हो चुके हैं जिन्हें स्वदेश दर्शन योजना के तहत चिन्हित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय दिवस 2023 का उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी ने कहां पर किया था? प्रवासी भारतीय दिवस 2023, आंसर राइट यहाँ पर है ऑप्शन बी, इंदौर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के इंदौर में प्रवासी भारतीय दिवस 2023 सम्मेलन का औपचारिक उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी और चीफ गेस्ट थे इस प्रवासी भारतीय दिवस 2023 के गुयाना के राष्ट्रपति इरफान अली के साथ सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन की उद्घाटन किया। थीम इसकी क्या रखी गई है इस बार की प्रवासी भारतीय दिवस 2023 की? अमृत काल में भारत की प्रगति में विश्वसनीय भागीदार। और इसका जो थीम है वो है reliable partners for India's progress in Amrit Kaal, ये इसकी थीम रखी गई थी। अगला क्वेश्चन है, 2023 में होने वाले जी ट्वेंटी की पहली बैठक का आयोजन भारत में कहां पर किया जाएगा? पहली बैठक का जो शेरपा की बैठक हुई थी वह उदयपुर, राजस्थान के उदयपुर में आयोजित की गई थी दिसंबर में, जबकि जी ट्वेंटी की पहली बैठक भारत में कहां पर होगी? तो आंसर राइट है इसका ऑप्शन ए, पुडुचेरी। पुडुचेरी के उपराज्यपाल डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन ने बताया है कि जी ट्वेंटी की पहली बैठक इकतीस जनवरी को पुडुचेरी में आयोजित की जाएगी। जी ट्वेंटी का गठन उन्नीस सौ निन्यानवे में किया गया था और भारत ने तीस सितंबर दिसंबर 2023 तक भारत जी ट्वेंटी का अध्यक्ष बना रहेगा। तो अब जो जी ट्वेंटी का आयोजन होना है वो भारत में होना है 2023 के अंदर, जबकि 2022 में इंडोनेशिया बाली में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत स्काउट्स एंड गाइड्स के 18वें राष्ट्रीय जम्बोरी का उद्घाटन कहां पर किया गया था? यहाँ पर एटीन्थ है, eighteenth national jamboree of Bharat scouts and guides. इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए, राजस्थान के पाली जिले में इसका आयोजन किया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 4 जनवरी 2023 को राज, राजस्थान के पाली जिले के रोहट में 18वें राष्ट्रीय स्काउट और गाइड जम्बूरी का उद्घाटन किया। राष्ट्रपति दो दिवसीय यात्रा उनकी 3 और 4 जनवरी वो राजस्थान के दौरे दौरे पर थे। इस कार्यक्रम में देश भर के पैंतीस हजार से अधिक स्काउट्स और गाइड ने भाग लिया था। इसकी थीम क्या रखी गई थी इस 18वें राष्ट्रीय स्काउट्स एंड गाइड जम्बूरी की थीम रखी गई थी शांति के साथ प्रगति। ओके, इसके अलावा इंपॉर्टेंट पॉइंट और देखते हैं। पहला राष्ट्रीय स्काउट्स और गाइड जम्बूरी का आयोजन उन्नीस सौ इक्यावन में आंध्र प्रदेश में आयोजित किया गया था, जबकि जो इससे पहला गत वर्ष जो कि सत्तरवां था वो सत्तरवां जम्बूरी मैसूर कर्नाटक में दिसंबर 2016 और जनवरी 17 में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर सियोम पुल का उद्घाटन किया है? सियोम पुल, सियोम पुल का उद्घाटन कहां पर किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के सियोम पुल का उद्घाटन किया है। साथ ही उन्होंने सीमा सड़क संगठन द्वारा पूरी की गई 27 आधारभूत परियोजना का भी उद्घाटन किया। अलंग इकियोंग रोड पर बनाए गए सियोम पुल की मदद से सेना वाहनों और हथियारों को वास्तविक नियंत्रण रेखा से लगे ऊपरी सियांग जिले और तुतिंग और इंकियांग क्षेत्र में पहुंचाने में सुविधा रहेगी इस पुल के माध्यम से। तो सियोम पुल का उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर किया है? आपको याद रखना है अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहां पर किया गया है? 108th Indian science Congress, इसका आयोजन कहां किया गया है? आंसर राइट है option B, Maharashtra. Important fact देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 जनवरी 2023 को 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन नागपुर महाराष्ट्र में किया। भारतीय विज्ञान कांग्रेस यानी इंडियन साइंस कांग्रेस का पिछला संस्करण जनवरी 2020 में बेंगलुरु में आयोजित किया गया था और पहला सत्र जो इसका रहा था वह 1914 में आयोजित किया गया था। थीम इसकी क्या रखी गई है भारतीय विज्ञान कांग्रेस की? Science and technology for sustainable development with women women empowerment, ये इसकी थीम है, आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है भारतीय विज्ञान कांग्रेस की। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लक्ष्मी सिंह किस राज्य की पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनी है? लक्ष्मी सिंह, स्क्रीन पर फोटो देख सकते हैं इनका। लक्ष्मी सिंह जो कि किस राज्य की पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनी है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में पुलिस कमिश्नर के पद पर लक्ष्मी सिंह को तैनात कर दिया गया है। वे नोएडा की टॉप कॉप होंगी। यूपी में इस पद तक पहुंचने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है लक्ष्मी सिंह, जो कि उत्तर प्रदेश में कमिश्नर के पद पर पहुंचने वाली पहली महिला है लक्ष्मी सिंह। राज्य सरकार ने पुलिस महानिरीक्षक आईजी लखनऊ रेंज लक्ष्मी सिंह को नोएडा का प्रभार देते हुए राज्य की पहली महिला पुलिस आयुक्त के रूप में उनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में T twenty blind cricket world cup का आयोजन किया गया था और इस कप को किसने जीता है? Blind T twenty cricket world cup.
आंसर राइट है ऑप्शन ए, भारत के द्वारा जीता गया है इस blind twenty cricket world cup को। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, तीसरे नेत्रहीन T twenty cricket world cup के फाइनल मुकाबले में भारत ने बांग्लादेश को 120 रन से हरा दिया। इस जीत के साथ ही भारत ने तीसरी बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अपने नाम किया है। बेंगलुरु में खेले गए इस फाइनल वर्ल्ड कप में वर्ल्ड कप के फाइनल में भारत ने 277 रन बनाए थे और जब बांग्लादेश की टीम एक सौ सत्तावन रन ही बना सकी थी। नेत्रहीन टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप का फाइनल भारत और बांग्लादेश के बीच बेंगलुरु में खेला गया था। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पड़ोसी देश में पहली बार मेट्रो सेवा शुरू की गई है? पहली बार मेट्रो सेवा। आंसर राइट है ऑप्शन डी, भारत का पड़ोसी देश बांग्लादेश है, जहां पर पहली बार मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश में वहां की पहली मेट्रो रेल सेवा शुरू हुई है। बांग्लादेश की पहली मेट्रो रेल का उद्घाटन प्रधानमंत्री शेख हसीना ने ढाका में 28 दिसंबर 2022 को किया। बांग्लादेश में यह मेट्रो सेवा जापान के द्वारा वित्त पोषित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार के किस मंत्रालय के द्वारा नई चेतना पहल बदलाव की, नई चेतना पहल बदलाव की एक लिंग आधारित भेदभाव राष्ट्रीय अभियान शुरू किया गया है, किस मंत्रालय के द्वारा? आंसर राइट है ऑप्शन ए, ग्रामीण मंत्रालय, रूरल मिनिस्ट्री के द्वारा इसको शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार से जितेंद्र सिंह को सम्मानित किया गया है, वे किस राज्य से संबंधित हैं? गोपाल रत्न पुरस्कार, जितेंद्र सिंह। आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा इसका, हरियाणा। हाल ही में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस समारोह के दौरान डॉक्टर बाबू राजेंद्र प्रसाद अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन केंद्र में जितेंद्र सिंह को राष्ट्रीय गोपाल रत्न अवार्ड 2022 प्रदान किया गया। वे हरियाणा के जितेंद्र सिंह स्वदेशी मवेशी पालने वाले किसानों और ब्रीडरों में से एक हैं। तो हरियाणा के जितेंद्र सिंह हैं जिनको राष्ट्रीय गोपाल रत्न अवार्ड 2022 दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में तेईसवां हॉर्नबिल उत्सव किस राज्य में मनाया गया है? ट्वेंटी थर्ड हॉर्नबिल फेस्टिवल कहां पर मनाया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, नागालैंड। नागालैंड में हाल ही में तेईसवां हॉर्नबिल उत्सव 1 दिसंबर से 10 दिसंबर तक मनाया गया था। नागा विरासत ग्राम किसामा में हुए उत्सव के उद्घाटन समारोह में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ मुख्य अतिथि के रूप में शामिल थे इस हॉर्नबिल उत्सव के अंदर। असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्व शर्मा और असम के राज्यपाल हैं जगदीश मुखी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व एड्स दिवस यानी वर्ल्ड एड्स डे यह कब मनाया गया है हाल ही में? आंसर राइट है ऑप्शन ए, एक दिसंबर को मनाया जाता है प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय एड्स दिवस। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, प्रतिवर्ष विश्व में एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी से शुरू की गई थी। और इंपॉर्टेंट आपको चीज़ याद रखनी है, इसकी थीम क्या रही थी। एक दिसंबर को मनाया जाता है विश्व एड्स दिवस, थीम इसकी रखी गई थी इक्वलाइज, आप देख सकते हैं इक्वलाइज इसकी थीम रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत द्वारा जी ट्वेंटी के कौन से शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता शुरू की गई है? आपको सबको पता है कि 2023 में भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है और मेजबानी कर रहा है, तो कौन सा संस्करण है ये जी ट्वेंटी का? आंसर राइट है ऑप्शन सी, अठारहवां। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, एक दिसंबर 2022 से भारत के द्वारा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की गई है, जिसके तहत वर्ष 2023 में भारत जी ट्वेंटी के अठारहवें शिखर सम्मेलन का आयोजन करेगा नई दिल्ली में। इसका प्रारंभ हुआ है। सत्रहवें शिखर सम्मेलन जो कि हाल ही में होता है, इसकी मेजबानी इंडोनेशिया के, के द्वारा की गई थी। उसका आयोजन इंडोनेशिया के बाली में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई के द्वारा कौन से खुदरा डिजिटल रुपए को लॉन्च किया गया? डिजिटल रुपए को लॉन्च किया गया है, उसका क्या नाम है? आंसर राइट है option A, e rupee. Reserve Bank of India के द्वारा हाल ही में खुदरा डिजिटल रुपए, जिसको बोलते हैं ई रूपी इसका नाम है, के लिए पहला पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च करने की घोषणा की गई है, ई रूपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना की सुदर्शन चक्र कोर ने राजस्थान के रेगिस्तान में किस अभ्यास का आयोजन किया है? आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर सी राइट हो जाएगा, सुदर्शन प्रहार अभ्यास। भारतीय सेना की सुदर्शन कोर ने राजस्थान के रेगिस्तान में सुदर्शन प्रहार अभ्यास किया है। दक्षिणी कमान के GOC in command lieutenant general A K Singh द्वारा इस अभ्यास में शामिल किया गया। इसका आयोजन बीकानेर राजस्थान में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के द्वारा प्रसून जोशी को सांस्कृतिक विरासत का को प्रोत्साहित करने हेतु ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? उस राज्य का क्या नाम है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, उत्तराखंड। प्रसिद्ध गीतकार, कवि, लेखक और सेंसर बोर्ड के चेयरमैन प्रसून जोशी को उत्तराखंड की धामी सरकार ने राज्य की सांस्कृतिक विरासत को प्रोत्साहित करने हेतु ब्रांड एम्बेसडर उनको नियुक्त किया गया है।
उत्तराखंड सरकार ने प्रसून जोशी को उत्तराखंड गौरव पुरस्कार से भी सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहला सिलहट सिलचर महोत्सव 2022 किस देश के साथ संबंधों को प्रगाढ़ करने हेतु मनाया गया है? सिलहट सिलचर महोत्सव 2022। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का यहाँ पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, बांग्लादेश। भारत और बांग्लादेश के बीच पहला सिलहट सिलचर महोत्सव असम की बराक घाटी में हाल ही में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के किस शहर में पहला राष्ट्रीय तटीय सुरक्षा सम्मेलन 2022 आयोजित किया गया? First national coastal security conference 2022 जो कि हाल ही में आयोजित की गई है, कहाँ पर आयोजित की गई है? आंसर राइट है option C, Chennai. Important fact देखते हैं, रक्षा सचिव गिरिधर अरमानी ने 1 दिसंबर को चेन्नई में कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव के तत्वावधान में भारत तटरक्षक द्वारा आयोजित पहले तटीय सुरक्षा सम्मेलन का उद्घाटन किया है चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? National statistical commission. Option right है बी, राजीव लक्ष्मण करंदीकर। राजीव लक्ष्मण करंदीकर जो कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष बने हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, भारत सरकार ने हाल ही में राजीव लक्ष्मण करंदीकर को professor emeritus Chennai mathematical institute को इनको तीन वर्ष की अवधि के लिए भारत के राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में इनको नियुक्त किया है। राजीव लक्ष्मण करंदीकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, किस देश के साथ भारत का आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता हाल ही में प्रभावी हुआ है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, ऑस्ट्रेलिया। दिसंबर 2022 से भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता प्रभावी हो गया है। समझौते से IT सेवाओं पर दोहरा कराधान भी समाप्त होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के कौन से संस्करण का आयोजन 2023 में होना है? Khelo India youth games. Answer right है ऑप्शन सी, पांचवा। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, 2023 में 31 जनवरी से लेकर 11 फरवरी तक पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया जाएगा। इसका आयोजन मध्य प्रदेश में किया जाएगा, मध्य प्रदेश के भोपाल में। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह और राज्यपाल हैं मंगू भाई पटेल। जबकि इससे पहले जो चौथा संस्करण था खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, वह पंचकुला हरियाणा में आयोजित किया गया था और इसके विजेता भी हरियाणा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय अटल सम्मान पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? राष्ट्रीय अटल सम्मान पुरस्कार 2022 आंसर राइट है, जिसमें ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, जिसके अंदर ऑप्शन ए कन्हैया मित्तल, यशपाल शर्मा और प्रभु चंद्र मिश्रा तीनों को ही संयुक्त रूप से दिया गया यहाँ पर राष्ट्रीय अटल सम्मान पुरस्कार 2022। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में विज्ञान भवन में नवम राष्ट्रीय अटल सम्मान समारोह और संगीतमय अटल गाथा का आयोजन किया गया। राष्ट्रीय अटल सम्मान पुरस्कार 2022 जिसमें कन्हैया मित्तल, यशपाल शर्मा, प्रभु चंद्र मिश्रा को यह प्रदान किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक Forks in the Road my days at RBI and beyond इस पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर राइट है option B, C Rangarajan. C Rangarajan ने हाल ही में पुस्तक एक जारी की है जिसका नाम है Forks in the Road my days at RBI and beyond. यह पुस्तक एक भारतीय अर्थशास्त्री, पूर्व संसद सदस्य और भारत रिजर्व बैंक के उन्नीसवें गवर्नर डॉक्टर सी रंगराजन का संस्मरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एफएसएसएआई के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? Chief executive officer of FSSAI. Answer right है option B, option B right हो जाएगा। एफएसएसएआई के हाल ही में मुख्य कार्यकारी अधिकारी गंजी कमला वी राव को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्तर पर सर्वश्रेष्ठ व्यंजनों की रैंकिंग 2022 जारी की गई है, जिसमें भारतीय व्यंजन को किस स्थान पर रखा गया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, पांचवें स्थान पर। वैश्विक व्यंजनों की रैंकिंग में भारतीय व्यंजन को यहाँ पर पांचवें स्थान पर रखा गया है, जबकि चीनी व्यंजन को ग्यारहवें स्थान पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के द्वारा किस देश के किस देश के मोंगला बंदरगाह के नवीनीकरण के लिए परियोजना प्रारंभ की गई है? मोंगला बंदरगाह। आंसर राइट है option C, Bangladesh. Important fact देखते हैं। भारत और बांग्लादेश ने ढाका में मोंगला बंदरगाह को नया रूप प्रदान करने के लिए एक कार्यक्रम समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। मोंगला पोर्ट के नवीनीकरण की परियोजना भारत की चार अरब पचास करोड़ अमेरिकी डॉलर की रियायती ऋण श्रृंखला के अंतर्गत शुरू की गई है। तो मोंगला बंदरगाह जो कि भारत और बांग्लादेश के, के बीच एक कार्यक्रम पर समझौता किया गया है, मोंगला पोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, BBC sports personality of the year 2022 किसे चुना गया है? BBC sports personality of the year 2022। Answer right है ऑप्शन यहाँ पर डी राइट हो जाएगा। स्क्रीन पर इनका फोटो आप देख सकते हैं, बेथ मीड।
बेथ मीड, जिनको 2022 के लिए BBC sports personality of the year इनको चुना गया है। बेथ मीड को वे यूरो कप 2022 में शीर्ष स्कोरर रही थी। बेथ मीड ने वेम्बली में फाइनल में जर्मनी को हराकर इंग्लैंड की पहली बड़ी महिला फुटबॉल ट्रॉफी भी जीती। बेथ मीड जो कि फुटबॉल खिलाड़ी हैं, इंग्लैंड की ओर से खेलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकलव्य पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? एकलव्य पुरस्कार 2022 दिया गया है। राइट आंसर है option D, Swasti Singh. Important fact देखते हैं। साइकिलिस्ट स्वस्ति सिंह को तीसवां एकलव्य पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया है। ये पुरस्कार प्रत्येक साल युवा खेल प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करने के लिए दिया जाता है। स्वस्ति सिंह जो कि ओडिशा की रहने वाली हैं और जिनको हाल ही में एकलव्य पुरस्कार 2022 दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है। यह किसकी जयंती के उपलक्ष्य में सुशासन दिवस मनाया जाता है? Good governance day. Answer right है ऑप्शन यहाँ पर डी राइट हो जाएगा, अटल बिहारी वाजपेयी। 25 दिसंबर को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के प्रतिवर्ष को प्रतिवर्ष सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। जनता के प्रति सरकार की जवाबदेही को बढ़ाने हेतु एवं लोगों में इसे लेकर जागरूकता फैलाने के लिए वर्ष 2014 में सुशासन दिवस की शुरुआत की गई थी, good governance day. Next question है, हाल ही में इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार 2022 किस संस्था को प्रदान किया गया है? इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार 2022 ये किसे दिया गया है? आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन सी राइट होगा, जिसमें इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और trained nurses organisation of India को यह दिया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार 2022 इंडियन इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और trained nurses organisation of India को संयुक्त रूप से दिया गया है। इस पुरस्कार की जूरी की अध्यक्षता पूर्व chief justice of India T S Thakur के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय तटीय महोत्सव 2022 का आयोजन किस राज्य में किया गया? पहला अंतर्राष्ट्रीय तटीय महोत्सव, first international coastal festival. Answer right है ऑप्शन ए, केरल। केरल के कासरगोड में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सात भाषाओं की भूमि के रूप में जाना जाता है। दस दिवसीय बेकल इंटरनेशनल बीच फेस्टिवल का पहला संस्करण 24 दिसंबर 2022 को आयोजित किया गया था। इस महोत्सव का उद्घाटन केरल के मुख्यमंत्री पी विजयन के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहला वीर बाल दिवस कब मनाया गया है? वीर बाल दिवस, आंसर राइट है ऑप्शन डी, 26 दिसंबर को हाल ही में मनाया गया है पहली बार वीर बाल दिवस। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा 26 दिसंबर 2022 को मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय स्टेडियम में वीर बाल दिवस के अवसर पर ऐतिहासिक कार्यक्रम में भाग लिया उन्होंने। पीएम नरेंद्र मोदी ने गुरु गोविंद सिंह जी के प्रकाश पर्व के दिन 9 जनवरी 2022 को घोषणा करते हुए श्री गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों साहिबजादे बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह जी की शहादत को वीर बाल दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी 9 जनवरी 2022 को, और पहली बार वीर बाल दिवस मनाया गया है 26 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार वर्ष 2021-22 के लिए किसको दिया गया है? रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22 के लिए आंसर राइट है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, जिसके अंदर सुदीप सेन, शोभना कुमार और संजय के रॉय तीनों को ही साहित्य संयुक्त रूप से साहित्य पुरस्कार दिया गया है रविंद्रनाथ टैगोर वर्ष 2021-22 के लिए। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, वर्ष 2021-22 के लिए सुदीप सेन, शोभना कुमार और संजय के रॉय को कला, साहित्य और सामाजिक योगदान के क्षेत्र में योगदान के लिए रविंद्रनाथ टैगोर पुरस्कार इनको दिया गया है। यह पुरस्कार समारोह इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में देश का पहला मानव अंतरिक्ष उड़ान अभियान गगनयान के अंतर्गत कौन सा मानव सहित मिशन होगा? तो आंसर इसके अंदर है ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, इसका नाम है एच वन। देश का पहला मानव अंतरिक्ष उड़ान अभियान गगनयान का शुभारंभ वर्ष 2024 की चौथी तिमाही में करने का लक्ष्य रखा गया है। 2024 के अंतिम जो होगा तीन महीने होंगे उसके अंदर इसको करने का लक्ष्य रखा गया है। गगनयान के तहत तीन अंतरिक्ष अभियानों को कक्षा में भेजा जाएगा। तीन अंतरिक्ष अभियानों को, इन तीन मिशनों में से मिशनों में से जी वन और जी टू ये मानव रहित होंगे, जबकि एच वन जो मिशन होगा वह एक मानव युक्त मिशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत द्वारा पहली बार वीर गार्जियन हवाई युद्धाभ्यास किस देश के साथ आयोजित करने की घोषणा की गई है? वीर गार्जियन हवाई युद्ध अभ्यास, आंसर राइट है ऑप्शन सी जापान।
इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। जापान जनवरी 2023 में पहली बार भारत के साथ वीर गार्जियन हवाई युद्धाभ्यास करने जा रहा है। भारत और जापान के बीच यह पहला संयुक्त हवाई युद्धाभ्यास होगा, जिसका नाम है वीर गार्जियन हवाई युद्धाभ्यास। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणोदय टू योजना किस राज्य के द्वारा प्रारंभ की गई है? अरुणोदय टू ये योजना, आंसर राइट है ऑप्शन सी, असम सरकार के द्वारा इस योजना को शुरू किया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं इसके बारे में। असम के मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्व शर्मा। इन्होंने आर्थिक रूप से वंचित परिवारों को वित्तीय सुरक्षा प्रदान करने के लिए राज्य सरकार की प्रमुख योजना अरुणोदय का दूसरा संस्करण लॉन्च किया है। प्रथम चरण में लगभग 17 लाख महिलाओं को प्रत्येक माह की 10 तारीख को डीबीटी डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफर के माध्यम से एक हज़ार दो सौ पचास रुपये इनको हर माह प्राप्त हो रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2023 में आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? आंसर राइट है option C, Sam Curran. England के ऑलराउंडर हैं सैम करन, जिनको कि इंडियन प्रीमियर लीग 2023 के ऑक्शन में अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी होने का रिकॉर्ड बना है। उन्हें पंजाब किंग्स इलेवन के द्वारा 18.5 करोड़ रुपए में खरीदा गया है। सैम करन जो कि इंग्लैंड के ऑलराउंडर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? भारत के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री म्यूजियम का उद्घाटन कहां पर किया गया है? आंसर राइट है मध्य प्रदेश। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। भारत के पहले और विश्व के दूसरे इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन इंदौर जिले में किया गया, जो कि मध्य प्रदेश में आता है, और इसे इन्फेंट्री रिसर्च सेंटर और म्यूजियम का नाम दिया गया है। इसका उद्घाटन इन्फेंट्री स्कूल की स्थापना को 75 वर्ष पूर्ण होने पर किया गया है। तो भारत का पहला और विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन इंदौर जिले मध्य प्रदेश में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नौसेना के द्वारा पश्चिम बंगाल में दूसरा पनडुब्बी संग्रहालय बनाया जा रहा है, जबकि पहला कहां पर स्थित है? दूसरा पनडुब्बी संग्रहालय बन रहा है पश्चिम बंगाल में, जबकि पहला जो संग्रहालय था वो कहां पर स्थित है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, विशाखापत्तनम। भारतीय नौसेना की मदद से पश्चिम बंगाल सरकार राज्य के प्रमुख पर्यटन स्थल दीघा में अब समुद्र के किनारे नौसेना का पनडुब्बी संग्रहालय बनाने जा रही है, जबकि विशाखापत्तनम के बाद यह देश में नौसेना का दूसरा पनडुब्बी संग्रहालय होगा। पहला कहां पर है? विशाखापत्तनम में है, और दूसरा बनने जा रहा है पश्चिम बंगाल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2021-22 में वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक चीनी उत्पादन और निर्यात करने वाला देश कौन सा है? आंसर राइट है option A, Bharat. Important fact देखते हैं। दिसंबर 2022 में नई दिल्ली में कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने बताया कि भारत विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक बन गया है। तो यहाँ पर वैश्विक स्तर पर सबसे सर्वाधिक चीनी उत्पादन और निर्यात करने वाला देश कौन सा बना है? तो आंसर है यहाँ पर भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मंगल ग्रह पर पाई जाने वाली चट्टानों के नमूने भेजने वाला पहला अंतरिक्ष यान कौन सा बना है? मंगल ग्रह पर पाई जाने वाली चट्टानें। आंसर राइट है ऑप्शन सी, रोवर परसिवरेंस। इसका नाम है रोवर परसिवरेंस। ओके, इसको किसने लॉन्च किया था? तो अमेरिकी जो अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, उनका जो मार्स रोवर परसिवरेंस ने मंगल ग्रह पर पाई जाने वाली चट्टानों के नमूने दिसंबर 2022 में अंतिम सप्ताह में भेजना शुरू किए हैं। उन्होंने वहां पर उंगली के आकार के ये नमूने छोटे टाइटेनियम ट्यूब्स में रखे गए हैं, जिन्हें भविष्य में मिशन में इस्तेमाल किया जाएगा। तो अमेरिका अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, उसका जो मार्स रोवर है परसिवरेंस, इसने हाल ही में मंगल ग्रह से चट्टानों के नमूने भेजे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी स्कॉर्पियन पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है? स्कॉर्पियन पनडुब्बी, उसका क्या नाम है? आंसर राइट है option A, I N S Vagir. दिसंबर 2022 में पनडुब्बी परियोजना 75 के तहत कलवरी श्रेणी की पांचवी पनडुब्बी वागीर भारतीय नौसेना को सौंपी गई है। इस परियोजना में कुल छह पनडुब्बियां का निर्माण होना है, जबकि जो पांचवी पनडुब्बी है वो भारतीय नौसेना में शामिल हो चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीन में कोरोना संक्रमण की नई लहर के लिए कौन सा कोरोना वेरिएंट जिम्मेदार है? कोरोना का कौन सा वेरिएंट जिम्मेदार है जो कि कोरोना चीन में जो संक्रमण की लहर फिर से चल रही है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, बी एफ सेवन। देश में कोरोना संक्रमण को लेकर सतर्कता बरतते हुए देश के हवाई अड्डों को 21 दिसंबर 2022 से अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की रैंडम सैंपलिंग शुरू कर दी गई है। चीन में संक्रमण की नई लहर के लिए जिम्मेदार है ओमिक्रॉन के सब वेरिएंट बीस एफ सेवन के तीन मामले भारत में पाए गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व की प्रमुख 50 फिल्मों की अंतर्राष्ट्रीय सूची में किस भारतीय फिल्म को शामिल किया गया है? आंसर राइट है option A, R R R movie को विश्व की प्रमुख 50 फिल्मों की अंतर्राष्ट्रीय सूची में भारतीय फिल्म को शामिल किया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देते हैं, निर्देशक एस एस राजामौली की फिल्म आर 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 को साइट एंड साउंड पत्रिका की शीर्ष 50 वैश्विक फिल्मों की सूची में शामिल किया गया है। इस सूची में सोनक सिंह का प्रख्यात वृत्तचित्र ऑल that breaths को भी शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेटा इंडिया इसके द्वारा हाल ही में वर्ष 2022 का पर्सन ऑफ द ईयर किसको चुना गया है? पेटा इंडिया के द्वारा। आंसर राइट है ऑप्शन बी, सोनाक्षी सिन्हा। बॉलीवुड अभिनेत्री सोनाक्षी सिंह को पेटा इंडिया के द्वारा वर्ष 2022 का पर्सन ऑफ द ईयर उनको चुना गया है। सोनाक्षी के कार्यों ने फैशन के लिए जो मारे गए जानवरों के जीवन को बचाने में उनके बहुत ही उन्होंने काम किया था इस पर, इस वजह से सोनाक्षी सिन्हा को चुना गया है पेटा इंडिया के द्वारा वर्ष 2022 का person of the year. Next question, हाल ही में फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी नामक कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? Friends of library. Answer right है ऑप्शन सी, तमिलनाडु। तमिलनाडु सरकार ने फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी कार्यक्रम का शुरू की शुरुआत की है। ठीक है, इसके माध्यम से किताबें सीधे उन लोगों को प्रदान की जा सकेगी जो राज्य द्वारा संचालित पुस्तकालयों तक पहुंचने में असमर्थ हैं, तो उनके लिए ये पुस्तकों की व्यवस्था की जाएगी इस योजना के अंदर। फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी। तमिलनाडु के सीएम हैं एम के स्टालिन और राज्यपाल हैं R N Ravi. Next question, हाल ही में चेन्नई में लॉन्च किए गए पहले पनडुब्बी रोधी जहाज का क्या नाम है? एंटी सबमरीन शिप जिसे कहते हैं, पनडुब्बी रोधी जहाज। आंसर राइट है ऑप्शन बी, अर्नाला। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका नाम, इसकी फोटो। भारतीय नौसेना के लिए Garden Reach Ship Builders and Engineers के द्वारा निर्मित प्रोजेक्ट में से पहला है अर्नाला, जो कि 20 दिसंबर 2022 को कटपुल्ली चेन्नई में लॉन्च किया गया। महान मराठा योद्धा छत्रपति शिवाजी महाराज के द्वारा अर्नाला द्वीप को दिए गए रणनीतिक समुद्री महत्व को दर्शाने के लिए इस जहाज का नाम अर्नाला रखा गया है। ओके, एंटी सबमरीन शिप है ये अर्नाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इक्यावनवे वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? Eleventh global food security index. Answer right है ऑप्शन ए, फिनलैंड यहाँ पर पहले स्थान पर है।
ब्रिटिश साप्ताहिक द इकोनॉमिस्ट के द्वारा ग्यारहवें वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 की रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट में फिनलैंड पहले स्थान पर है, इसके बाद आयरलैंड है और फिर उसके बाद नॉर्वे है, जबकि भारत का स्थान इसमें अड़सठवां है, 68 रैंक है भारत की यहाँ पर ग्यारहवें वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, फुटबॉल खिलाड़ी मेसी की कप्तानी में अर्जेंटीना ने किस देश को हराकर विश्व कप 2022 जीता है? आंसर राइट है फ्रांस। 18 दिसंबर 2022 को कतर के लुसेल स्टेडियम में खेले गए फीफा विश्व कप के फाइनल में अर्जेंटीना ने फ्रांस को पेनल्टी शूटआउट में 4-2 से हराकर 36 वर्ष बाद वर्ल्ड कप जीता है। वर्ल्ड कप के इतिहास में तीसरी बार हुआ है जब फैसला पेनल्टी शूटआउट में हुआ था। इस वर्ल्ड कप के अंदर गोल्डन बूट का अवार्ड मिला था एम्बापे, जो कि फ्रांस के खिलाड़ी हैं, जबकि गोल्डन बॉल यहाँ पर लियोनेल मेसी अर्जेंटीना के खिलाड़ी उनको दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार की कौन सी संस्था ने देशव्यापी अभियान एक सप्ताह एक लैब प्रारंभ करने की घोषणा की है? उस संस्था का क्या नाम है? आंसर राइट है ऑप्शन डी CSIR। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, जिसे CSIR कहते हैं, ने हाल ही में घोषणा की है कि वह 6 जनवरी 2023 से वन वीक वन लैब देशव्यापी अभियान शुरू करने जा रहा है, CSIR। Next question है, भारतीय मूल के लियो वराडकर किस देश के दूसरी बार प्रधानमंत्री चुने गए हैं? लियो वराडकर, ये इनकी फोटो है। आंसर राइट है ऑप्शन बी आयरलैंड। भारतीय मूल के लियो वराडकर दूसरी बार आयरलैंड के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। देश के मध्यमार्गी सरकार के साथ बारी बारी से सत्ता संभालने के समझौते के तहत लियो वराडकर ने प्रधानमंत्री का पद संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2032 में होने वाले ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेल आयोजन समिति की सीईओ सिंडी हुक को बनाया गया है। इन 2032 में होने वाले ओलंपिक का आयोजन कहां पर होना है? आंसर राइट है ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। 2020 का ओलंपिक टोक्यो में आयोजित किया गया था, जबकि 2024 में जो ओलंपिक होने हैं उनका आयोजन पेरिस फ्रांस में होगा। 2028 के ओलंपिक लॉस एंजलिस यूएसए में होंगे और 2032 के ओलंपिक ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में इनका आयोजन होना है, जबकि 2020 के टोक्यो ओलंपिक जो हाल ही में हुए थे आपको बताइए है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीवो प्रो कबड्डी लीग 2022 का नवा सीजन किस टीम ने जीता है? Vivo pro kabaddi league. Answer right है option B, Jaipur Pink Panthers ने पुनेरी पलटन को फाइनल में हराकर यहाँ पर जीता है नवा वीवो प्रो कबड्डी लीग संस्करण, Jaipur Pink Panthers. Next question, Bharat के नेतृत्व में गठित मित्रों का समूह संगठन का सह अध्यक्ष देश कौन सा है? मित्रों का समूह। आंसर राइट है ऑप्शन डी, जिसमें नेपाल, फ्रांस, मोरक्को ये सभी देश यहाँ पर शामिल हैं इसके अंदर। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, दिसंबर 2022 को भारत ने शांति सैनिकों के खिलाफ अपराधों के लिए जवाबदेही को बढ़ावा देने के लिए मित्रों का समूह शुरू किया है। इस मित्रों के समूह में सह अध्यक्ष कौन-कौन है? बांग्लादेश, मिस्र, फ्रांस, मोरक्को और नेपाल, ये सभी देश इसमें सह अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गति शक्ति विश्वविद्यालय वडोदरा का प्रथम चांसलर किसे नियुक्त किया गया है? गति शक्ति विश्वविद्यालय जो कि वडोदरा में इसको शुरू किया गया है और इसके पहले चांसलर कौन बने हैं? आंसर है ऑप्शन बी, अश्विनी वैष्णव। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा रेल संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री भारत सरकार अश्विनी वैष्णव को गति शक्ति विश्वविद्यालय वडोदरा का प्रथम चांसलर इनको नियुक्त किया गया है। प्रथम चांसलर। आईआईटी जोधपुर के प्रोफेसर मनोज चौधरी को गति शक्ति विश्वविद्यालय वडोदरा का वाइस चांसलर इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ओडिशा में सफलतापूर्वक परीक्षण की गई अग्नि फाइव मिसाइल बैलिस्टिक मिसाइल की मारक क्षमता कितनी है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, 5000 किलोमीटर मारक क्षमता है अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल की। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, भारत ने हाल ही में दिसंबर 2022 को उड़ीसा तट पर स्थित अब्दुल कलाम द्वीप से परमाणु सक्षम अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इस अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल की मारक क्षमता है 5000 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत द्वारा किस देश के साथ छठा संयुक्त सैन्य अभ्यास काजिंद 2022 किया गया है?
के लिए ये करना पड़ता है।
आंसर राइट है option A, Kazakhstan. Important fact देखते हैं, भारत और कजाकिस्तान संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास का छठा संस्करण काजिंद 2022 दिसंबर 2022 को उमरोई मेघालय में आयोजित किया गया था। कजाकिस्तान की सेना के साथ यह संयुक्त वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास 2016 में प्रबल दोस्ती के रूप में शुरू किया गया था। फिर इसको नाम दे दिया गया है वो काजिंद 2022 और भारत और कजाकिस्तान का यह संयुक्त सेना अभ्यास है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और नेपाल कौन सा संयुक्त युद्धाभ्यास नेपाल में आयोजित किया है? भारत और नेपाल का संयुक्त युद्ध अभ्यास कौन सा था? आंसर राइट है ऑप्शन सी, सूर्य किरण। भारत और नेपाल के बीच में संयुक्त अभ्यास सूर्य किरण का सोलहवां संस्करण दिसंबर 2022 में आयोजित किया गया था। इसका आयोजन Nepal army battle school Saljhandi Nepal में आयोजित किया गया था। सूर्य किरण जो कि सोलहवां संस्करण था भारत और नेपाल का संयुक्त युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन से उत्पाद को भौगोलिक संकेत यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन प्रदान किया गया है? भौगोलिक संकेतक जीआई जिसे कहते हैं, जीआई टैग कहते हैं। तो आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर गमोचा, तंदूर रेडग्राम, रक्त से खुबानी तीनों को ही यहाँ पर भौगोलिक संकेत दिया गया है, जीआई टैग दिया गया है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। हाल ही में जीआई संकेतकों की संख्या में वृद्धि की गई है, जिसमें असम के गमोचा, तेलंगाना के तंदूर रेडग्राम और लद्दाख के रक्त से खुबानी, इसके अलावा अलीबाग महाराष्ट्र के सफेद प्याज, इन चारों को ही जीआई टैग दिया गया है। और अब भारत में जीआई टैग की संख्या 432 हो चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा वनीकरण योजना शुरू की गई है? वनीकरण योजना किस राज्य द्वारा प्रारंभ की गई है? तो आंसर राइट है ऑप्शन बी, यहाँ पर केरल राइट हो जाएगा। यहाँ पर केरल वन विभाग ने नूल पूजा ग्राम पंचायत के सहयोग से आक्रामक पौधों सेना स्पेक्टेबिलिस, इसका नाम है सेना स्पेक्टेबिलिस को जड़ से खत्म करने के लिए इस वनीकरण योजना परियोजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में पहली बार नाभिकीय संलयन तकनीक द्वारा सूर्य के समान शुद्ध ऊर्जा कार्बन फ्री एनर्जी का उत्पादन किसने किया है?
वो शिमला मिर्च मत डालना मत डालना। टमाटर डाल।
आंसर राइट है ऑप्शन बी, अमेरिका। दिसंबर 2022 में अमेरिकी शोधकर्ताओं ने परमाणु संलयन सफलता की घोषणा की, जो असीमित स्वच्छ ऊर्जा के स्रोत और जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता को समाप्त करने की दिशा में एक ऐतिहासिक उपलब्धि है। एक किलोग्राम संलयन ईंधन से एक किलो कोयले, तेल या गैस की तुलना में 10 मिलियन गुना अधिक ऊर्जा होती है एक किलोग्राम संलयन ईंधन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व का पहला निजी मून लैंडर किस देश द्वारा प्रक्षेपित किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, जापान।
जापानी अंतरिक्ष स्टार्टअप आई स्पेस इंक ने अपने हकुतो आर मिशन के तहत स्पेसएक्स फॉल्कन 9 रॉकेट के से चंद्रमा पर अपना पहला निजी लैंडर एम वन लॉन्च किया है। यह जापान और किसी निजी कंपनी द्वारा अपनी तरह का पहला चंद्र मिशन है। हकुतो आर नाम का यह नाम ये सफ़ेद खरगोश को संदर्भित करता है, जिसका जापानी लोक कथाओं में चंद्रमा पर रहना बताया जाता है। हकुतो आर और जापानी कंपनी के द्वारा इसको इस निजी लैंडर को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी हरून ग्लोबल 500 सूची 2022 में भारत कौन से स्थान पर है? हरून ग्लोबल 500 सूची 2022 में भारत कौन से स्थान पर है? तो आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन ए, भारत यहाँ पर पांचवें स्थान पर है भारत।
ये वो इन्वर्टर भी गया क्या?
इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। हरून ग्लोबल 500 सूची के अंदर अमेरिका यहाँ पर 260 कंपनियों के साथ पहले स्थान पर है, जबकि कनाडा 20-20 कंपनियों के साथ भारत और कनाडा पांचवें स्थान पर है। शीर्ष कंपनियां कौन सी हैं? पहले स्थान पर एप्पल है, दूसरे स्थान पर माइक्रोसॉफ्ट है। अगला क्वेश्चन, जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? जलवायु परिवर्तन मिशन, आंसर राइट है ऑप्शन डी, तमिलनाडु। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन। उनके द्वारा जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन में दिसंबर 2022 में राज्य जलवायु परिवर्तन मिशन का शुभारंभ किया गया। तमिलनाडु भारत में अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य बना है। तमिलनाडु जलवायु शिखर सम्मेलन 8 से 9 दिसंबर 2022 को चेन्नई में आयोजित किया गया था। तो राज्य जलवायु परिवर्तन मिशन शुभारंभ किया है तमिलनाडु के द्वारा और ऐसा करने वाला वो पहला राज्य है भारत का। अगला क्वेश्चन, आयुष्मान भारत स्वास्थ्य कार्ड वितरण क्षेत्र में प्रथम पुरस्कार किस राज्य को प्रदान किया गया है? आयुष्मान भारत स्वास्थ्य कार्ड वितरण, आंसर राइट है ऑप्शन बी, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में आयुष्मान भारत स्वास्थ्य कार्ड वितरण क्षेत्र में प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया है। केंद्र शासित प्रदेश को टेली परामर्श श्रेणी में द्वितीय पुरस्कार मिला है। अगला क्वेश्चन है, इसरो के द्वारा कौन से इंजन का सफल परीक्षण हाल ही में किया गया है? इसरो जो कि भारतीय स्पेस एजेंसी है, कौन से इंजन का हाल ही में सफल परीक्षण किया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, स्क्रैमजेट इंजन।
इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। भारतीय अनुसंधान अनुसंधान संगठन, अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के द्वारा एक प्रकार का air breathing engine scramjet engine का सफल परीक्षण किया है। स्क्रैमजेट इंजन की उड़ान के परीक्षण का प्रदर्शन करने वाला भारत चौथा देश है अब तक। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, high speed air breathing propulsion scramjet engine. अगला क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले खिलाड़ी का क्या नाम है? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज दोहरा शतक जो कि हाल ही में एक दिवसीय क्रिकेट में लगा था, आंसर है ऑप्शन बी ईशान किशन। भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज हैं ईशान किशन। हाल ही में ईशान किशन ने वनडे क्रिकेट का अपना पहला शतक लगाया था और पहला शतक जो कि दोहरा शतक था 126 गेंदों में बना, जो विश्व का सबसे तेज एक दिवसीय दोहरा शतक था।
बेटा उसी के चक्कर में लगी साढ़े सात।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हिमाचल प्रदेश के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री का नाम क्या है? हिमाचल प्रदेश के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री, आंसर राइट है ऑप्शन सी सुखविंदर सिंह सुक्खू। हिमाचल प्रदेश के चार बार के विधायक और पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू को पंद्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली है। विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष रहे मुकेश अग्निहोत्री उप मुख्यमंत्री उनको बनाया गया है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई के द्वारा यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किस देश के साथ करेंसी स्वैप एग्रीमेंट किया गया है? Currency swap agreement, answer right है ऑप्शन ए मालदीव्स। भारतीय रिजर्व बैंक ने SAARC currency spam swap framework SAARC currency swap framework के तहत मालदीव मौद्रिक प्राधिकरण के साथ मुद्रा स्वैप समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अगला क्वेश्चन है, table tennis federation of India जिसे टीटीएफआई शॉर्ट में कहते हैं, इसकी पहली महिला अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? TTFI, table tennis federation of India, answer right है ऑप्शन बी मेघना अहलावत। मेघना अहलावत को table tennis federation of India की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में उनको नियुक्त किया गया है, मेघना अहलावत। अगला क्वेश्चन है, मानवाधिकार दिवस यानी कि ह्यूमन राइट्स डे हाल ही में कब मनाया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए 10 दिसंबर को मनाया जाता है मानवाधिकार दिवस। प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, ह्यूमन राइट्स डे। इस दिन संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 1948 में मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को अपनाया था। थीम क्या रखी गई 2022 के विश्व मानवाधिकार दिवस के लिए?
डिग्निटी, फ्रीडम और जस्टिस फॉर ऑल, ये इसकी थीम रखी गई थी। गरिमा, स्वतंत्रता और सभी के लिए न्याय हिंदी में कहेंगे, इंग्लिश में हो जाएगा डिग्निटी, फ्रीडम और and justice for all. Next question है, भारत के बाहर गांधीवादी मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए किसे वर्ष 2022 का जमनालाल बजाज पुरस्कार दिया गया है? जमनालाल बजाज पुरस्कार 2022। आंसर राइट है ऑप्शन सी राइट होगा, जिसमें डॉक्टर ओगिरत यूनान और डॉक्टर वालिद सल्याबी दोनों को संयुक्त रूप से दिया गया है 2022 के लिए जमनालाल बजाज पुरस्कार। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। जमनालाल फाउंडेशन ने 8 दिसंबर 2022 को जमनालाल बजाज पुरस्कार 2022 के विजेताओं की घोषणा की, जिसमें लेबनान के डॉक्टर ओगिरत यूनान और वालिद सल्याबी को भारत के बाहर गांधीवादी मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए जमनालाल बजाज पुरस्कार 2022 उनको दिया गया है। लेबनान के हैं डॉक्टर ओगिरत यूनान और वालिद सल्याबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाबार्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है हाल ही में? नाबार्ड का चेयरमैन। आंसर राइट है ऑप्शन डी, साजी के वी इनका नाम है। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड, इसके अध्यक्ष साजी केवी को दिसंबर 2022 में नियुक्त किया गया है। उन्होंने पूर्व में 21 मई 2022 20 तक नाबार्ड के उप प्रबंध निदेशक के रूप में भी कार्य किया है। तो अब अध्यक्ष कौन बने हैं नाबार्ड के? साजी केवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स के द्वारा जारी विश्व की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कितनी भारतीय महिलाओं को इसमें शामिल किया गया है? तो स्क्रीन पर फोटो देकर आंसर आप गेस कर सकते हैं। कुल 6 भारतीय महिलाओं को इसमें शामिल किया गया है विश्व की 100 सबसे पावरफुल वीमेन्स की लिस्ट के अंदर। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। फोर्ब्स के द्वारा जारी 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के साथ कुल 6 भारतीय महिलाओं को शामिल किया गया है, जिसमें सबसे पहले है निर्मला सीतारमण जो कि भारत की फाइनेंस मिनिस्टर हैं। दूसरी है रोशनी नडार मल्होत्रा जो कि एचसीएल कंपनी की चेयरपर्सन है। ओके, इसके बाद माधुर माधवी पुरी बुच जो कि सेबी की अध्यक्ष हैं, जिनको यहाँ पर शामिल किया गया है। सोमा मंडल जो कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया इनकी चेयरमैन है सोमा मंडल। मजुमदार शॉ ये यहाँ पर एग्जीक्यूटिव पर्सन है, बायोकॉन की संस्थापक है। और लास्ट है फाल्गुनी संजय नायर जो कि फाउंडर और सीईओ हैं नायका ग्रुप्स की। इन छह भारतीय महिलाओं को इसमें शामिल किया गया है। निर्मला सीतारमण, रोशनी नडार मल्होत्रा, माधवी पुरी बुच, सोमा मंडल, मजुमदार शॉ और फाल्गुनी नायर, इन छह महिलाओं को शामिल किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के द्वारा किस देश के साथ 6 दिसंबर को मैत्री दिवस मनाने का निर्णय लिया गया है? मैत्री दिवस, तो आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन डी बांग्लादेश सही हो जाएगा। भारत और बांग्लादेश ने 6 दिसंबर को संयुक्त रूप से मैत्री दिवस मनाने का निर्णय लिया है। मार्च 2021 में पीएम नरेंद्र मोदी की बांग्लादेश यात्रा के दौरान 6 दिसंबर को बतौर मैत्री दिवस मनाए जाने का निर्णय लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना और यूएस नेवी सील के बीच संगम अभ्यास का आयोजन किस राज्य में किया गया था? संगम अभ्यास, आंसर राइट है ऑप्शन सी गोवा। संगम अभ्यास के सातवें संस्करण के रूप में भारतीय नौसेना मार्को और यूएस नेवी सील के बीच संपन्न एक संयुक्त नौसेना विशेष बल अभ्यास गोवा में आयोजित किया गया था। संगम अभ्यास पहली बार वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्टार वेट लिफ्टर मीराबाई चानू ने विश्व चैंपियनशिप 2022 में कौन सा पदक जीता है? मीराबाई चानू, तो आंसर राइट इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा, रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता है मीराबाई चानू के द्वारा। भारतीय स्टार वेट लिफ्टर हैं मीराबाई चानू, जिन्होंने की कलाई की चोट के बावजूद वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022 में कुल 200 किलोग्राम वजन उठाकर रजत पदक जीता उन्होंने। टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक विजेता मीराबाई चानू उनचास किलोग्राम वर्ग में उन्होंने पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा सेमेरू ज्वालामुखी किस देश में सक्रिय हुआ है? सेमेरू ज्वालामुखी, आंसर राइट है ऑप्शन डी इंडोनेशिया। इंडोनेशिया के पूर्वी जावा द्वीप स्थित सेमेरू ज्वालामुखी में, जिसे द ग्रेट माउंटेन के रूप में जाना जाता है, में विस्फोट हुआ था। यह आ, आ, जावा का सबसे उच्चतम ज्वालामुखी शिखर है तथा सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी भी है। इसे इसमें अंतिम बार विस्फोट दिसंबर 2019 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का chairman of national biodiversity authority, answer right है ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, सी अचलेंद्र रेड्डी। भारतीय वन सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी आईएफएस सी अचलेंद्र रेड्डी ने राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण चेन्नई के अध्यक्ष का कार्यभार उन्होंने संभाला है। जबकि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम से पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बंगाल की खाड़ी में आने वाले चक्रवाती तूफान मंडोस का नामकरण किस देश के द्वारा किया गया है? मंडोस। आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर डी राइट हो जाएगा, यूएई। बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान मंडोस का प्रभाव तमिलनाडु, पुडुचेरी और आंध्र प्रदेश पर देखा गया था। संयुक्त अरब अमीरात ने इस तूफान का नाम मंडोस रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में विश्व का पहला गोल्ड एटीएम स्थापित किया गया है? गोल्ड एटीएम, आंसर राइट है ऑप्शन बी हैदराबाद। सोना क्रय विक्रय करने वाली गोल्ड सिक्का कंपनी ने दिसंबर को हैदराबाद स्थित startup company open cube technology के तकनीकी समर्थन से अपना पहला गोल्ड एटीएम लॉन्च किया है हैदराबाद में। यह भारत और विश्व का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आयुर्वेद कांग्रेस नाइन्थ वर्ल्ड आयुर्वेदा कांग्रेस का आयोजन कहां पर किया गया है? Answer right option A Goa. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गोवा में नवी विश्व आयुर्वेद कांग्रेस में तीन राष्ट्रीय आयुष संस्थानों को देश के लिए समर्पित किया। इन तीन संस्थानों की मदद से सरकार की देश में प्रत्येक नागरिक और प्रत्येक क्षेत्र तक किफायती स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचाने की क्षमता और मजबूत होगी। तो नौवां विश्व आयुर्वेद कांग्रेस जो, जो था वो गोवा में आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन, दिव्यांग विभाग गठित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? दिव्यांग विभाग गठित करने वाला, आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर बी महाराष्ट्र। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस के अवसर पर महाराष्ट्र के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने दिव्यांग विभाग गठन की घोषणा की है। ऐसा करने वाला महाराष्ट्र भारत का पहला राज्य बनेगा। Next question, world wide cost of living survey 2022 के अनुसार विश्व का सबसे महंगा शहर कौन सा है रहने के लिए? आंसर राइट है डी ऑप्शन, जिसके अंदर न्यूयॉर्क और सिंगापुर दोनों को संयुक्त रूप से यहाँ पर सबसे महंगा शहर यहाँ पर घोषित किया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। हाल ही में इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी world wide cost of living survey की रिपोर्ट के मुताबिक सिंगापुर और न्यूयॉर्क दोनों संयुक्त रूप से सबसे महंगे शहर हैं।
अगला क्वेश्चन है, बायोडायवर्सिटी पर कनाडा के मॉन्ट्रियल में कौन से कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का आयोजन किया गया था? कॉप जो कहते हैं, सीओपी कॉप कहते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का आयोजन किया गया था कनाडा के मॉन्ट्रियल में। आंसर राइट है ऑप्शन ए, कॉप 15। कनाडा के मॉन्ट्रियल में बायोडायवर्सिटी पर विश्व के एक सौ पंचानवे देशों का पंद्रहवां सम्मेलन कॉप 15 का आयोजन किया गया था। कॉप 15 जो कि 15 से लेकर 19 दिसंबर 2022 तक इसका आयोजन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 का उद्घाटन कहां पर किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023, आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा राइट ऑप्शन यहां पर बी राइट हो जाएगा, इटली। संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन एफएओ ने रोम इटली में अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 का उद्घाटन समारोह आयोजित किया था। इस समारोह में कृषि व किसान कल्याण राज्य मंत्री सुश्री शोभा करंदलाजे के नेतृत्व में भारतीय प्रतिनिधिमंडल मौजूद था। ओके, अगला क्वेश्चन है, पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन कहां पर किया गया? मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, तो आंसर राइट है इस क्वेश्चन का है option number D, Goa. PM Narendra Modi ने गोवा के मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन हाल ही में किया है। नवंबर 2016 में इसका शिलान्यास भी पीएम मोदी के द्वारा ही किया गया था। मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ जिसे आई यू सी एन कहते हैं, इसकी रेड लिस्ट के अंदर कौन से भारतीय औषधीय पादपों को शामिल किया गया है? आई यू सी एन की रेड लिस्ट के अंदर आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर डी राइट होगा, जिसके अंदर पटवा, हिमालयन फ्रिटलरी और सालम पंजा, इन सभी औषधीय पादपों को शामिल किया गया। स्क्रीन पर देखते हैं इनको, इनका फोटो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। हिमालय के पाए जाने वाले, हिमालय में पाए जाने वाले तीन औषधीय पादप प्रजातियों पटवा, हिमालयन फ्रिटलरी और साल पंजा को आईयूसीएन रेड लिस्ट में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक जेट टर्मिनल किस शहर के हवाई अड्डे पर शुरू किया गया है? व्यावसायिक जेट टर्मिनल, आंसर राइट है ऑप्शन सी, कोच्चि। केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने देश के सबसे बड़े व्यावसायिक जेट टर्मिनल और पहले चार्टर्ड गेटवे का उद्घाटन दिसंबर 2022 में कोच्चि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर किया है। अगला क्वेश्चन है, सातवें भारत प्रभाव भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहां पर किया गया था? आंसर राइट है ऑप्शन बी, नई दिल्ली।
दिसंबर 2022 में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री हैं गजेंद्र सिंह शेखावत, उनके द्वारा सातवां भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा कौन सा युद्धपोत भारतीय सेना में शामिल किया गया? वॉरशिप जो कि डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा इसको शामिल किया गया है। तो राइट आंसर है यहाँ पर क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, मोर्मुगोवा। मोर्मुगाओ नाम का यह युद्धपोत है जो भारतीय सेना में हाल ही में शामिल किया गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा स्टेल्थ गाइडेड प्रक्षेपास्त्र विध्वंसक मोर्मुगाओ को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की उपस्थिति में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है। Stealth guided missile destroyer Mormugao जो कि हाल ही में इंडियन नेवी में कमीशन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला स्टील ग्रीन स्टील ब्रांड किस नाम से लॉन्च किया गया है? Green steel brand. Answer right option C हो जाएगा, कल्याणी फेरेस्टा। केंद्रीय इस्पात मंत्री हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, जिन्होंने की राज, राजधानी नई दिल्ली में भारत के पहले green steel brand Kalyani Ferresta का लॉन्च किया है। ओके, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 2022 कब मनाया गया है? नेशनल कंज्यूमर डे 2022 यह मनाया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन बी, 24 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, देश में उपभोक्ताओं के महत्व और उनके अधिकारों और दायित्वों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए प्रतिवर्ष 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। इस दिन भारत का पहला उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था 24 दिसंबर को, जबकि अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्यूमा इंडिया ने किसको अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? प्यूमा इंडिया के द्वारा। आंसर राइट है option A, Anushka Sharma. Athletics footwear की कंपनी प्यूमा ने बॉलीवुड अभिनेत्री अनुष्का शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। नेक्स्ट, हाल ही में भारतीय रेल मंत्रालय के द्वारा रेलवे आधुनिकीकरण की कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? रेलवे आधुनिकीकरण के लिए अमृत भारत स्टेशन योजना शुरू की गई है भारतीय रेल मंत्रालय के द्वारा। ठीक है दोस्तों, ये थे हमारे Pratiyogita Darpan के टॉप इंपॉर्टेंट 100 MCQs जो कि फेब 2023 के संस्करण के हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर वीडियो को आप लाइक कर देना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना चैनल पर नए हो तो। पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें जहाँ सारे पीडीएफ्स की लिंक वहाँ अवेलेबल रहते हैं। इसके अलावा हमारा मोबाइल ऐप है जहाँ पर काफ़ी फ्री स्टडी मटेरियल अवेलेबल है और वहाँ जाके इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। और हमारा इंस्टा मोजो पर पीडीएफ परचेज स्टोर है जिसको आप डाउन, जिस पर आप जाकर किसी भी पीडीएफ को कभी भी जाकर परचेज करके चैनल को फाइनेंशियल हेल्प भी कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।